Hello and welcome to the Polity Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निकहत परवीन खान और आज के इस वीडियो सेशन में हम 15 से 28 जुलाई 2022 के बीच में पॉलिटी के सेक्शन में जो भी करंट की इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई उनको देखेंगे और उनसे जुड़े अगर कोई स्टैटिक के पार्ट्स आपके लिए ज़रूरी है तो उसको भी कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज़ हाईलाइट्स कि क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहे इस दौरान। सबसे पहली न्यूज़ एक बैठक की है, एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठन की बैठक की है और वो है I two U two. I two U two किस तरह का संगठन है, उसमें कौन सदस्य हैं, बैठक कहाँ हुई है और उसके दिगर पहलुओं पर हम नज़र डालेंगे। दूसरी न्यूज़ जो है वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी एस सी ओ से रिलेटेड है। एस सी ओ ने भारत के शहर वाराणसी को पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी 2022 यानी कि कल्चरल एंड टूरिस्ट कैपिटल 2022 घोषित किया है। इसका क्या मतलब होता है और एस सी ओ के बारे में बाकी की चीज़ें हम देखेंगे। तीसरा जो न्यूज़ हाईलाइट है वो श्रीलंका से संबंधित है और श्रीलंका हाल में जो भी श्रीलंका में पॉलिटिकल क्राइसिस हुई उसके बाद श्रीलंका को दो अपने राष्ट्र प्रमुख मिल चुके हैं, राष्ट्रपति के रूप में रानिल विक्रमसिंघे और प्रधानमंत्री के रूप में दिनेश गुणवर्धने। ठीक है, तो इनके बारे में भी कुछ चीज़ें देखेंगे। अगली न्यूज़ है नालसा से संबंधित 18वीं अखिल भारतीय विधिक सेवा प्राधिकरण यानी कि नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी की बैठक आयोजित की गई। कहाँ आयोजित की गई, किसने पार्टिसिपेट किया, क्या मुख्य पहलू रहे, उसको हम देखेंगे और नालसा क्या है ये भी। और अगली न्यूज़, शायद ये न्यूज़ सबसे ज़्यादा चर्चित न्यूज़ रही इस पूरे टाइम पीरियड की जिसको हम कवर कर रहे हैं। भारत में इतिहास रच दिया गया है और भारत को पहली आदिवासी राष्ट्रपति मिली है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। उनसे संबंधित कुछ बातें हम देखने वाले हैं। अगली न्यूज़ है फ्लैग कोड ऑफ इंडिया से। फ्लैग कोड ऑफ इंडिया में कुछ बदलाव किया गया है और अब उसे 24/7 यानी कि दिन और रात में फहराने की अनुमति दे दी गई है। और जो आखिरी न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं वो आपकी फैमिली कोर्ट यानी कि परिवार न्यायालय से संबंधित है। लोकसभा ने पारिवारिक न्यायालयों के लिए संशोधन विधेयक 2022 को पारित किया। संशोधन में क्या संशोधन किया गया है उसे हम देखेंगे और फैमिली कोर्ट का क्या मतलब होता है ये भी। ठीक है, तो क्योंकि ये टू वीक्स का पूरा current affairs है तो ये छः सात इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसे हम कवर करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं हम सबसे पहली न्यूज़ से, वो है आई यू टी यू। तो I U sorry I two U two ये जो है ये एक तरह का आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए शामिल हैं।
इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए शामिल है। ठीक है, न्यूज़ ये है कि हाल ही में आई टू you to नेताओं का शिखर सम्मेलन वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया, जो कि 14 जुलाई को आयोजित किया गया। ठीक है, फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई को ये शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया और इसके जितने सदस्य देश हैं उन्होंने वर्चुअल माध्यम से, अप्रत्यक्ष माध्यम से इसमें पार्टिसिपेट किया है। ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो इसलिए आपको कोई प्लेस नहीं याद रखनी है क्योंकि ये वर्चुअल समिट थी और इसके जो सदस्य देश हैं वो इंडिया, इजराइल, यूएई और यूएसए। ठीक, ये आपको ध्यान में रखना। 14 जुलाई को आई टू you to का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया और ये फर्स्ट वर्चुअल समिट है इस आई टू you to संगठन की। तो देखिए ये जो आई टू you to है, जैसे कि अभी कहा मैंने, ये चार सदस्य देश हैं, इन्हें पश्चिम एशियाई क्वाड भी कहा जाता है। क्वाड जो है, ठीक है, उसमें ये सदस्य शामिल नहीं है, लेकिन अगर आप वेस्ट एशियन क्वाड के तौर पर किसी संगठन को जानते हैं तो वो है आई टू you to. ठीक है, तो इसे वेस्ट एशियन क्वाड भी कहा जाता है, जिसका गठन सन 2021 में हुआ था। आई टू you to का गठन 2021 में हुआ था अब्राहम एकॉर्ड के जरिए। अब्राहम अकॉर्ड के ज़रिए ये चार सदस्य देश साथ आए थे और कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे जैसे कि मैरीटाइम सिक्योरिटी, जैसे कि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे कि ट्रांसपोर्ट, इससे संबंधित मामलों पर आम सहमति बनाने के लिए इस ग्रुप को बनाया गया था। याद रहे कि जो अब्राहम एकॉर्ड है, इजराइल और अरब देशों के बीच पिछले 26 वर्षों में पहला शांति समझौता है। आप जानते होंगे कि पश्चिम एशिया जो अरब देश और इजराइल, इनके बीच में काफ़ी राइवलरी, काफ़ी दुश्मनी चलती है, लेकिन इन दोनों के इन दोनों के बीच में शांति समझौते के तौर पर ही अब्राहम एकॉर्ड बहुत इंपॉर्टेंट एकॉर्ड है जो साइन किया गया और इसी के तहत आई टू you to की भी स्थापना सन 2021 में हुई। तो याद रखिएगा कि जिस समिट के बारे में, जिस संगठन की समिट के बारे में हम पढ़ रहे हैं आई टू you to, उसके चार सदस्य देश हैं। 2021 में इसकी स्थापना हुई और अब्राहम अकॉर्ड के अकॉर्डिंग ये स्थापना हुई थी। फाइन विद that, ठीक है। तो ये तो आपने देख लिया कि मीटिंग कब हुई, किस माध्यम से हुई, ये मीटिंग में जो संगठन है उसके सदस्य देश कौन से हैं, कब वो देश बना। अब इस मीटिंग में जो महत्वपूर्ण बातें भारत के पक्ष के लिए रही, या मैं कहूँ मुख्य पहलू जो इस मीटिंग के रहे, उसको भी देख लेते हैं। शिखर सम्मेलन की मुख्य विशेषताएं जो थी वो ये कि यूएई ने देश भर में फूड पार्क, इंडिया में जो कॉन्सेप्ट आया है फूड पार्क का, कि विकसित करने के लिए भारत में 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करने की घोषणा की। तो देखिए इस आई टू you to की वर्चुअल समिट में जो इंडिया के लिए सबसे बड़ी सौगात हमें मिली वो थी फूड पार्क के लिए बड़ा निवेश। इस पूरे समूह ने और ख़ासतौर पे यूएई ने फूड पार्क पर निवेश करने की बात कही है। फूड पार्क आप सभी जानते हैं कि एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें आपका खेत से प्रसंस्करण तक और प्रसंस्करण से कंज्यूमर मार्केट तक, यानी कि आपका जो लैंड होता है, land to processing and processing to आपका कंज्यूमर मार्केट, एक डायरेक्ट लिंकेज स्टैब्लिश करने की कोशिश की जाती है पीपीसी मॉडल के तहत, नेटवर्क सेंटर्स के तहत, और इसी अवधारणा को पूरे देश में विकसित किया जा रहा है, है ना। टेक्नोलॉजी और कंज्यूमर मार्केट को डायरेक्टली लिंक करने की अवधारणा है आपकी फूड पार्क की। तो इस पर्टिकुलर सेक्टर में एक बहुत बड़े निवेश की सौगात हमको इस आई टू you to की बैठक से मिली है। ठीक है, इस परियोजना के लिए उपयुक्त भूमि उपलब्ध कराएगा और किसानों के फूड पार्कों में एकीकरण की सुविधा प्रदान करेगा कौन? यूएई। समूह ने गुजरात में हाइब्रिड नवीनीकरण ऊर्जा परियोजना यानी कि hybrid renewable energy, hybrid renewable energy project का समर्थन करने की घोषणा की, जिसमें 300 मेगावाट का विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी क्षमता शामिल है। ठीक है, तो ये जो आपका आई टू you to group है उसने इंडिया को क्या-क्या हासिल हुआ, हम वो चीज़ें देख रहे हैं। पहले तो फूड पार्क में निवेश, दूसरा रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड कुछ हमें निवेश मिले हैं, कुछ हमें सहयोग मिलेगा इनसे, खासतौर पे विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी। ठीक है, तो गुजरात में हाइब्रिड नवीनीकरण ऊर्जा परियोजना को सपोर्ट करेगा ये ग्रुप। ठीक, इसके अलावा इसी का एक सब पॉइंट दिया हुआ है, ये परियोजना वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट गैर जीवाश्म ईंधन क्षमता के लिए भारत में एक और महत्वपूर्ण कदम साबित होगा। हमने सन 2030 तक के लिए एक लक्ष्य रखा है कि हम इस non renewable sorry renewable energy sector में 500 गीगावाट की क्षमता हासिल कर लेंगे। तो इस क्षमता को हासिल करने के तरफ ये एक बड़ा कदम होगा जो 300 मेगावाट का हमारे लिए ये सहयोग मिल रहा है। ठीक है, इसके अलावा अमेरिका और इजराइल को निजी क्षेत्रों में अपनी विशेषज्ञता प्रदान करने और समूह ने तहत और समूह के तहत परियोजना की समग्र स्थिरता में योगदान करने वाले अभिनव समाधान प्रदान करने के लिए आमंत्रित किया जाएगा। ठीक है, तो जितने हमारे यहाँ प्राइवेट सेक्टर्स हैं उनमें में इन्वेस्ट करने, उनको असिस्ट करने के लिए अमेरिका और इसराइल को इंडिया में इनवाइट किया जाएगा। तो ये सारे वो सौगातें हैं जो भारत को इस मीटिंग के ज़रिए 14 जुलाई को वर्चुअल रूप से मिली हैं, जिसमें आपको फूड पार्क खासतौर पे याद रखना है, दूसरा आपको रिन्यूएबल एनर्जी में इन्वेस्टमेंट एंड टेक्निकल सपोर्ट याद रखना है। ठीक है, आई टू you to क्या है, सदस्य देश कहाँ कौन कौन से, कब गठन हुआ था, ये याद रखना है। ठीक है, तो चलिए इस न्यूज़ में इतना ही, बढ़ते हैं हम अगली न्यूज़ में। वाराणसी एससीओ क्षेत्र की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी 2022-23 घोषित की गई। एससीओ मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया अभी, शंघाई कोऑपरेशन, ठीक, Shanghai cooperation organisation, Shanghai cooperation organisation को ही हम कहते हैं एस सी ओ। तो न्यूज़ ये है कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो ये एक स्थायी संगठन है, इसमें ये फैसला लिया गया है कि भारत से जो वाराणसी शहर है इसे first tourist and cultural capital घोषित किया गया इंडिया से। व्हाट आई सेड, वाराणसी शहर को फर्स्ट, ठीक है, cultural and tourism capital India से घोषित किया गया है। दिस इज द न्यूज़। ठीक, अब इसका बैकड्रॉप में जो बात है उसको देखते हैं और कुछ स्टैटिक बातें जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है उसको भी देखते हैं। तो भाई ऐसा है कि आगामी महीने में, सितंबर के महीने में 2022 सितंबर को इस शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो समिट है वो उज़्बेकिस्तान में आयोजित होने वाली है। क्या कहा मैंने? इस वर्ष की जो इस संगठन की समिट है, जो सम्मेलन है, वो सितंबर 2022 में उज़्बेकिस्तान देश में आयोजित होने वाली। ठीक है, एससीओ में इस आने वाले समिट में ये भी कहा जा रहा है कि ईरान और बेलारूस ये दो नए देश जो हैं वो शामिल हो सकते हैं। इस साल की समिट उज़्बेकिस्तान में आयोजित की जाएगी और याद रहे ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो अगले साल की समिट है वो भारत में, सन 2023 को भारत में ये समिट आयोजित की जाएगी, यानी अगले साल इसकी मेज़बानी मिलने वाली भारत को, इस साल है उज़्बेकिस्तान को। ठीक, तो ऐसा है कि क्योंकि नेक्स्ट ईयर इस संगठन की समिट हमारे यहाँ यानी इंडिया में होने वाली है, इस वजह से ऐसा होता है कि जिसके भी पास इसकी अध्यक्षता रहती है उस साल की, उस देश के कोई कल्चरली इम्पोर्टेंट शहर को ये राजधानी घोषित किया जाता है। क्या कहा मैंने? जैसे कि अगले साल 2023 में हमारे पास इसकी मेज़बानी आने वाली है तो हमारे एक शहर को घोषित किया गया। इसके पहले इस साल उज़्बेकिस्तान के पास है तो उज़्बेकिस्तान का शहर पिछले साल घोषित किया गया था। इन्हें जो भी अध्यक्षता करेगा उस साल उस देश के किसी शहर को राजधानी घोषित किया जाएगा, कल्चर एंड टूरिस्ट कैपिटल घोषित किया जाएगा। तो ये जो घोषणा हुई वो अगले साल हमारे यहाँ होने वाली समिट के के लिए हुई, आप कह सकते हैं। ठीक है, तो देखिए सदस्य राज्यों के बीच लोगों से लोगों के संपर्क यानी कि पब्लिक टू पब्लिक कांटेक्ट और पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक नई आवर्ती पहल के तहत वाराणसी को सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी बनाने का निर्णय लिया गया है। टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए और पब्लिक टू पब्लिक कांटेक्ट को प्रमोट करने के लिए वाराणसी को चूज किया गया। This is very important.
प्रत्येक वर्ष एक सदस्य देश की सांस्कृतिक विरासत का शहर जो संगठन की आवर्ती अध्यक्षता को संभालेगा उसे इसके प्रमुखता के उजागर करने के लिए उपाधि प्रदान की जाती है। जैसे कि अभी मैंने कहा, जिसके पास भी मेजबानी है उसका सांस्कृतिक विरासत से संबंधित एक शहर को ऐसी उपाधि दी जाती है। अगले साल हमारे यहाँ मेजबानी आ रही है, इस वजह से वाराणसी को चूज किया गया। ठीक है, नई पहल समरकंद शिखर सम्मेलन के बाद लागू होगी, जिसके बाद भारत अध्यक्ष पद का कार्यभार संभालेगा और अगले राष्ट्र अध्यक्षों के शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। अभी जो उज्बेकिस्तान में समरकंद में शिखर सम्मेलन होने वाला है, इसके बाद मेजबानी हमें मिलेगी और ये जो चीज़ अनाउंस हुई है वो लागू हो जाएगी आफ्टर this summit. ठीक है, तो ये आपको डायनामिक पार्ट में याद रखना है कि श-, अ, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसकी 2022 में समिट उज़्बेकिस्तान में होने वाली, 2023 में भारत में होने वाली है, उसको अगले साल के लिए वाराणसी को एक कल्चरल और टूरिस्ट कैपिटल के तौर पर घोषित किया गया है। ठीक, और इस साल के सम्मेलन के बाद ये चीज़ लागू की जाएगी। ठीक है, that was the dynamic part. अब स्टैटिक पार्ट, क्योंकि एससीओ का जिक्र आया है तो जाहिर सी बात है जब भी मैं कोई अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन या ग्रुप की बात बताती हूँ तो उसके बैकग्राउंड में ये बताती हूँ कि ये ग्रुप किस सदस्यों से बनाया गया, ये ग्रुप क्यों बना और इस ग्रुप का उद्देश्य क्या है, कब बनाया गया। ठीक है, तो अगर हम एससीओ की बात करें तो फुल फॉर्म तो मैंने बता दिया, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। ये एक स्थायी अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, यानी इंटर गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, इंटर गवर्नमेंटल यानी गवर्नमेंट्स का एक ग्रुप है ये, अलग अलग देशों की गवर्नमेंट्स का एक ग्रुप है ये। ये यूरेशियाई राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन है जिसका लक्ष्य इस क्षेत्र में शांति, सुरक्षा एवं स्थिरता बनाए रखना है। यूरेशिया मतलब यूरोप और एशिया, यूरोप और एशिया के पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और मिलिट्री को मिलाकर के संगठन बनाया गया है। इसका जो मेन जो ध्येय है, जो फोकस है, वो है पीस, सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी को इन दोनों रीजन्स में, यूरोप और एशिया में बनाए रखना। ठीक है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट इंटरगवर्नमेंटल संगठन है जो यूरोप और एशिया में स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी और पीस को बनाए रखता है। फाइन। गठन की बात करें तो इसकी स्थापना सन 2001 में की गई थी। 2002 में इसका चार्टर साइन किया गया और इसे फाइनली लागू किया गया 2003 में। अब आप कहेंगे कि हमको कौन सा वर्ष लेना है कि एससीओ का गठन कब हुआ पूछा जाए तो 2001 में, लागू 2003 में हुआ, बट जो स्थापित हुआ वो 2001 में, तो ये वाला वर्ष लेना है। सदस्यों की बात करें तो इसमें कुल मिलाकर के 8 सदस्य हैं, देयर आर 8 मेंबर्स।
एट मेंबर्स, ठीक है। 2001 में स्थापित हुआ, आठ सदस्य हैं, लेकिन स्टार्टिंग से आठ नहीं थे। स्टार्टिंग में जब ये बना था 2001 में जब घोषणा हुई थी तब पांच सदस्य थे। कौन-कौन से? कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान, ठीक है। सो 2001 में जब ये आया था देर वर फाइव मेंबर्स, जिसे शंघाई फाइव कहा जाता था, ठीक। इस सम्मेलन के बाद उसी वर्ष एक नया मेंबर जोड़ दिया गया, जो इस जहाँ पे इस साल मीटिंग होने वाली है वो मेंबर 2001 में ही जुड़ा, पर बाद में जुड़ा उस साल, और वो था उज़्बेकिस्तान। इस तरह से छठवां मेंबर हो गया, ठीक है। तो पांच इनिशियल फाउंडिंग मेंबर्स हो गए, उसके बाद छठवां मेंबर हो गया उज़्बेकिस्तान। और सन 2017 में काफ़ी वर्षों के बाद, 16 साल के बाद, भारत और पाकिस्तान भी इसका हिस्सा बने। तो इस तरह से इंडिया और पाकिस्तान को इंक्लूड कर लिया जाए तो अब एससीओ में टोटल आठ मेंबर्स हैं, ठीक है। इसका मतलब भारत शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य देश है। तो देखिए, भारत जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का सदस्य देश हैं उनकी गतिविधियों पर आपको नज़र रखना है। ऐसे में ये काफ़ी काम आता है। आपने देखा होगा अभी जितने भी इंटरनेशनल आपकी चीज़ें हो रही हैं, इंटरनेशनल अफेयर्स हो रहे हैं, उससे जुड़ा कोई ना कोई मुद्दा आपका ऐसे में पूछ रहा है। इसलिए ख़ासतौर पर अगर इंडिया किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है तो उसकी जो भी एक्टिविटीज़ होती है, शिखर सम्मेलन से लेकर कोई निर्णय होते हैं, कुछ भी होता है, इंडिया का कुछ भी रोल उसमें होता है या इंडिया को कुछ भी उससे हासिल होता है, तो आपको उस पर नज़र बनाए रखना है। ये सारी चीज़ें आपको ऐसे में सबसे ज़्यादा काम आती है। करंट का तो खैर हिस्सा है ही, इसका जो डायनेमिक पार्ट आपने देखा वो करंट का हिस्सा है ही, कब कहाँ मीटिंग हुई, क्या मेन चीज़ें मिली, बाकी स्टैटिक पार्ट आपको ऐसे में भी काम आएगा। क्लियर है? ठीक। तो इस तरह से आठ मेंबर्स, शुरू में पांच, फिर छठवां, फिर सातवां, आठवां भारत और पाकिस्तान। और जाहिर सी बात है, कॉमन उद्देश्य कोई विशेष उद्देश्य से नहीं बना है, सदस्य देशों के मध्य परस्पर विश्वास तथा सद्भाव को मजबूत करना, कोऑपरेशन एस्टैब्लिश करना इन आठ मेंबर्स के बीच में, यह इसका उद्देश्य है। क्लियर विद that? ठीक है। तो कब बना, मेंबर कंट्रीज किस उद्देश्य से बना, ये आपको जानना है, और डायनेमिक पार्ट इसके पहले वाली स्लाइड में, ठीक। So that is it with this news. Let's move on to the next news now. और श्रीलंका क्राइसिस थोड़ा थमा है और वहाँ पर दो नए राष्ट्र प्रमुखों की नियुक्ति हुई है। थमा तो नहीं है, हम ऐसा तो नहीं कह सकते, क्योंकि अभी भी जो वहाँ पर राष्ट्रपति बने हैं उनकी खिलाफत हो रही है, लोग उनके विरोध में जा रहे हैं। श्रीलंका क्राइसिस को बहुत ज़्यादा डिटेल में डील करने का भी टाइम नहीं है, इसलिए मैं डायरेक्ट न्यूज़ पर आती हूँ कि श्रीलंका में वहाँ के पॉलिटिकल क्राइसिस की वजह से आप जानते हैं कि राष्ट्रपति गोटाबाया जो है उनको इस्तीफ़ा देना पड़ा और इसकी वजह से वहाँ पे एक अराजकता का माहौल आ गया। आपने देखा था कि किस तरह से राष्ट्रपति, राष्ट्रपति भवन में आम लोग जाकर पहुँच गए और वो एक म्यूज़ियम जैसा बन गया था जहाँ पे आम लोग तफरी कर रहे थे। तो बहरहाल वो पूरे एनार्किकल सिचुएशन के बाद, उस अराजकता के बाद वहाँ पे दो राष्ट्र प्रमुख फाइनली नियुक्त हुए।
सबसे पहले रानिल विक्रमसिंघे, जो कि काफ़ी लंबे वक्त तक श्रीलंका के प्रधानमंत्री रहे थे, उन्हें वहाँ के सांसदों ने वहाँ का राष्ट्रपति चुना। ठीक, यानी ये पहले प्रधानमंत्री थे काफ़ी लंबे वक्त तक, फिर एक नई प्रक्रिया जो सन 1978 के बाद पहली बार फॉलो हुई श्रीलंका में, उसके तहत वहाँ के सांसदों ने गुप्त मतदान करके उन्हीं को यानी रानिल विक्रमसिंघे को वहाँ का राष्ट्रपति चुन लिया। ठीक है, इनके राष्ट्रपति चुने जाने के बाद हाल ही में दिनेश गुणवर्धने वहाँ के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए। तो पहले राष्ट्रपति चुने गए रानिल विक्रमसिंघे, इधर जो आप देख सक रहे हैं ये है रानिल विक्रमसिंघे और ये है दिनेश गुणवर्धने। रानिल विक्रमसिंघे और दिनेश गुणवर्धने पहले ये राष्ट्रपति चुने गए, ठीक है, सांसदों द्वारा चुने गए और उसके बाद ये प्रधानमंत्री वहाँ पे चुने गए। ठीक है, तो चीज़ें देख लेते हैं। कोलंबो स्थित फ्लाईओवर रोड के प्रधानमंत्री कार्यालय में दिनेश गुणवर्धने ने प्रधानमंत्री की शपथ 22 जुलाई को ली, याद रखें 22 जुलाई 2022 को। महिंदा राजपक्षे के इस्तीफे के बाद 9 मई को प्रधानमंत्री बने विक्रमसिंघे को 13 जुलाई को कार्यवाहक राष्ट्रपति नियुक्त किया गया। ये आप जानते हैं कि ये सारी चीज़ें जब हुई थी तो उसके पहले महिंदा राजपक्षे ने जब इस्तीफा दिया था तब प्रधानमंत्री विक्रमसिंघे थे। छह बार श्रीलंका के प्रधानमंत्री, याद रखिएगा अभी जो राष्ट्रपति हैं वो छह बार श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। तो छह बार श्रीलंका के प्रधानमंत्री रह चुके विक्रमसिंघे को 134 मत प्राप्त हुए, जबकि उनके निकटतम प्रतिद्वंदी को बयासी मत प्राप्त हुए। ये जो मतदान हुआ, याद रखिएगा, वहाँ की संसद में हुआ है। ये राष्ट्रपति का चुनाव सांसदों ने किया है, जबकि ऐसा होता नहीं है वहाँ पर। 1978 के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि राष्ट्रपति का चुनाव सांसदों ने गुप्त मतदान के, के जरिए किया। 134 सांसदों ने उनके फेवर में वोट डाला और इनके प्रतिद्वंदी के फेवर में 82 सांसदों ने वोट डाला और इस तरह से छह बार प्रधानमंत्री रहे विक्रमसिंघे वहां के राष्ट्रपति बन गए। ठीक है, विक्रमसिंघे गोटाबाया के शेष कार्यकाल यानी नवंबर 2024 तक राष्ट्रपति बने रहेंगे। यानी वहाँ पे राष्ट्रपति बने ज़रूर, लेकिन अपने फुल टर्म के लिए नहीं बने। जो इसके पहले अभी राष्ट्रपति थे गोटाबाया, उनका जो बचा हुआ कार्यकाल है जो कि नवंबर 2024 में ख़त्म होगा, तब तक के लिए विक्रमसिंघे जो हैं वो राष्ट्रपति बने रहेंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा श्रीलंका क्राइसिस के तौर पर ये दो नई नियुक्तियां वहाँ पर हुई हैं। पहले राष्ट्रपति जो कि ज़्यादा कंट्रोवर्शियल नियुक्ति थी, इसलिए तीन चार न्यूज़ उसी के बारे में, और उसके बाद प्रधानमंत्री। ठीक, तो इस पर्टिकुलर न्यूज़ में इतना ही, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो नालसा से रिलेटेड है। नालसा को हम अगर इस एक्रोनिम को इसका फुल फॉर्म लिखें तो इसका मतलब होता है national Legal Authority, sorry Legal Service Authority, Service Authority, National Legal Service Authority short form में कहलाता है नालसा, हिंदी में हम कहते हैं अखिल भारतीय विधिक सेवा प्राधिकरण। ठीक है, इससे संबंधित न्यूज़ है। न्यूज़ ये है कि इसकी 18वीं जो बैठक है, नालसा जो समूह है या नालसा जो आपका विभाग, नालसा जो ग्रुप है, इसकी जो 18वीं बैठक है वो 16 जुलाई को जयपुर राजस्थान में आयोजित की गई। ठीक है, नालसा की बैठक 16 जुलाई जयपुर राजस्थान में आयोजित की गई, ये न्यूज़ है। और क्योंकि ये विधि से संबंधित एक प्राधिकरण है, एक अथॉरिटी है, एक एजेंसी है, इस वजह से भारत के जो लॉ मिनिस्टर हैं किरण रिजिजू, इन्होंने इसमें मुख्य रूप से पार्टिसिपेट किया। ठीक है, तो याद रखेंगे नालसा की मीटिंग 18वें नंबर की 16 जुलाई जयपुर में आयोजित की गई और इंडिया के यूनियन लॉ मिनिस्टर किरण रिजिजू ने इसमें पार्टिसिपेट किया। ठीक, इसमें जो दो तीन मुख्य बातें निकल कर आई इस मीटिंग में वो ये है कि इन्होंने निःशुल्क टेली लॉ सर्विस को इंट्रोड्यूस किया। जिस तरह से टेली मेडिसिन सर्विसेज हैं और दीगर सर्विसेज हैं जो टेली के ज़रिए चलती हैं, बिल्कुल ऐसे ही एक तरह की फ्री टेली लॉ सर्विस, एक, एक विधिक सर्विस जो कि आपकी टेली यानी कि दूरस्थ इलाकों के लिए बनाई जाएगी, वैसी ही सर्विस प्रोवाइड की जाएगी इसके ज़रिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। और इस टेली लॉ सर्विस को इंट्रोड्यूस करते हुए किरण रिजिजू ने कहा कि इसके ज़रिए हमारे डीपीएसपी का जो आर्टिकल 39 ए है, जिसमें निःशुल्क विधिक सहायता यानी कि फ्री लीगल एड की बात की गई है, कहा गया है ना आर्टिकल 39 ए में कि सरकारें कोशिश करें कि वो लोगों को त्वरित रूप से निःशुल्क विधिक सहायता प्रोवाइड करें, फ्री लीगल सर्विस प्रोवाइड करें। बस इसी तरह से फ्री लीगल सर्विस प्रोवाइड करने के लिए हमने ये टेली लॉ का ये कॉन्सेप्ट लाया है, ऐसा किरण रिजिजू ने कहा। ठीक है, तो याद रखिएगा जयपुर में इस कॉन्सेप्ट से, जयपुर में हुए समिट से टेली लॉ का कॉन्सेप्ट सब आप सामने आया। साथ ही साथ एक और बात जो थी जो इससे निकल कर आई वो ये कि इन्होंने न्यायालयों में लोकल लैंग्वेजेस, स्थानीय भाषाओं को प्रमोट करने की बात की, जो एक तरह से ताबू बना हुआ है, एक तरह से कन्वेंशन बना हुआ है कि इंग्लिश का ही इस्तेमाल किया जाता है, उस चीज़ को डिस्कार्ड करते हुए उन्होंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि इंग्लिश का इस्तेमाल किया जाए, लोकल लैंग्वेजेस को, ख़ासतौर पे जो रीजनल कोर्ट्स हैं, जो स्टेट लेवल के और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं, वहाँ पे लोकल लैंग्वेजेस को और बढ़ावा देना चाहिए कोर्ट की या न्यायालयों की कार्यवाही के लिए। तो देखिए किरण रिजिजू ने कहा कि लोअर और हायर कोर्ट की कार्यवाही में क्षेत्रीय भाषाएं यानी रीजनल लैंग्वेजेस और लोकल भाषाओं को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, जबकि सुप्रीम कोर्ट में बहस और फैसले अंग्रेजी में हो सकते हैं। यानी सुप्रीम कोर्ट में ठीक है इंग्लिश, बट कम से कम जो रीजनल न्यायालय हैं जहाँ पे आम लोग, स्थानीय लोगों का संपर्क ज़्यादा होता है, वहाँ पे लोकल लैंग्वेजेस का बढ़ावा मिलना चाहिए।
ठीक है, तो that was the two main tenets of this, uh, summit, या समिट कह रही हूँ मैं, two main summits of this meeting. एक तो टेली लॉ सर्विस और एक लोकल लैंग्वेज को बढ़ावा देने की बात कही गई, ठीक है, जयपुर में हुई। अब नालसा के बारे में देख लेते हैं कि नालसा है क्या। तो देखिए, नालसा का गठन विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम 1987 के तहत किया गया। इसका काम कानूनी सहायता कार्यक्रम लागू करना और उसका म्य-, मूल्यांकन एवं निगरानी करना है। साथ ही इस अधिनियम के अंतर्गत कानूनी सेवाएं उपलब्ध कराना भी इसका काम होता है। तो देखिए, फ्री लीगल सर्विस प्रोवाइड करना, लोक अदालतों के जरिए त्वरित लीगल सर्विस प्रोवाइड करना, इस उद्देश्य से ही एक अधिनियम के तहत सन 1987 में नालसा का गठन हुआ था। ये अपनी बैठकों में यही कोशिश करते हैं कि किस तरह से लोगों को फ्री लीगल सर्विस प्रोवाइड की जाए। यानी नालसा का गठन सीधा-सीधा आर्टिकल 39 ए के तहत चीज़ों को लोगों तक आसानी तक आसानी से पहुंचाने, यानी कि वे-, वैधानिक सेवाओं को लोगों तक आसानी से पहुंचाने के लिए बनाया गया है। ठीक है, तो जब भी आप इसकी कोई बैठक देखेंगे उसमें कोई ना कोई ऐसे कदम उठाए जाते हैं जिससे लोगों को फ्री लीगल सर्विस प्रोवाइड की जा सके। लोक अदालत वगैरह भी जो बनी वो नालसा के तहत ही बनी है। ठीक है, clear with that. So this was the news. कौन से नंबर की बैठक थी, कब कहाँ आयोजित की गई, क्या दो मेन इसके फीचर्स थे और नालसा क्या है, ये चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। ठीक, चलिए अब मूव ऑन करते हैं हम पिछले इन दो हफ्तों की सबसे ज़्यादा टॉक्ड अबाउट न्यूज़ की, और वो है भारत में रचे एक नए इतिहास की, और वो ये कि भारत को मिल गई हैं पहली आदिवासी समुदाय को बिलोंग करने वाली राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू। ठीक, इस न्यूज़ से संबंधित बहुत सारे पहलू आप लोग पढ़ ही रहे होंगे, सुन ही रहे होंगे पिछले दो हफ्तों से। बस उसी के आपके एग्जाम के लिहाज से जो ज़रूरी चीज़ें हैं उनको समेट कर मैंने इस स्लाइड में डाल दिया है। भारत को मिल गए हैं भारत के 15वें राष्ट्रपति, जो रैंक वाइज फिफ्टींथ हैं और व्यक्तिगत रूप से 14वीं क्रम के राष्ट्रपति हैं, जो कि भारत की पहली आदिवासी राष्ट्रपति, आज़ादी के बाद पैदा हुई भारत की पहली राष्ट्रपति, भारत की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति तथा भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू। इनके बारे में जो तीन चार बातें मैंने कही, आदिवासी, सबसे कम उम्र की, भारत में आज़ादी के बाद जिनकी पैदाइश हुई इकलौती पहली राष्ट्रपति हैं, और प्रतिभा पाटिल के बाद ये दूसरी महिला राष्ट्रपति। चारों बातों को याद रखिएगा जो ऐतिहासिक है इनकी नियुक्ति के साथ ही। ठीक है, तो ये कयास लगाए ही जा रहे थे, एनडीए की कैंडिडेट थी और जाहिर सी बात है सेंट्रल में एनडीए को जो बहुमत मिला हुआ है और हर देश की विधानसभाओं में भी जो ज़्यादातर एनडीए और उनके सपोर्ट करने वाली पार्टीज़ हैं, ये पहले से ही कहीं ना कहीं ज्ञात था कि नतीजा क्या होने वाला है, लेकिन अब इसको औपचारिक अमली जामा पहना दिया गया है। इलेक्शन हुए बाकायदा, इलेक्शन में जैसे कि अन-, कहीं ना कहीं ये चीज़ कयास लगाए जा रहे थे, हुआ भी वैसे ही। द्रौपदी मुर्मू ने एक तरफा ये जो चुनाव है ये जीत लिया। यशवंत सिन्हा इनके प्रतिद्वंदी थे जो ये चुनाव हार गए और इस तरह से ये पंद्रहवीं राष्ट्रपति नियुक्त हो गई। ठीक है, तो देखिए इनके बारे में कुछ बातें। द्रौपदी मुर्मू ने 25 जुलाई को भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति और व्यक्तिगत रूप से चौदहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। इन्हें शपथ इंडिया के जो चीफ जस्टिस हैं एन वी रमन, उन्होंने दिलाई, क्योंकि आप जानते ही हैं ना कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को ओथ कौन दिलाता है? Chief justice of India. कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल नीचे कोट करके बताएंगे मुझे कौन से आर्टिकल के तहत। ठीक, इस चुनाव में जिसमें द्रौपदी मुर्मू जीती राष्ट्रपति चुनाव, इसमें आप जानते हैं एनडीए की कैंडिडेट वो थी और विपक्ष की कैंडिडेट थे यशवंत सिन्हा। इस चुनाव में इनको फर्स्ट प्रायोरिटी के 2824 वोट मिले, जबकि यशवंत सिन्हा को 1877 वोट्स मिले और इस तरह से ये विजय साबित हुए, क्योंकि इन्होंने 51% का जो क्राइटेरिया होता है आपका चुनाव जीतने का, वो पार कर लिया। क्योंकि इस चुनाव में जो कुल वोट पड़े थे वो थे 4754, जिसमें से तिरपन वोटों को अमान्य घोषित किया गया और जो टोटल वैलिड वोट्स थे वो थे 4701। 4701 वैलिड वोट्स थे, ठीक है। टोटल वोट थे सात सात सौ चौवन और इसमें से ते, ते, जो 53 थे उसको इनवैलिड घोषित किया गया। तो जो भी गणना हुई वो 4701 वोटों में हुई थी टोटल। अब राष्ट्रपति कैसे चुने जाते हैं इसका जिक्र मैंने दो तीन current affairs पहले कई बार किया है, तो मैं बहुत ज़्यादा इसमें नहीं जाऊंगी। एक बार दोबारा राष्ट्रपति के चुनाव की पूरी प्रक्रिया को देखेंगे। अनुच्छेद चौवन, अनुच्छेद पचपन को फिर से रिवाइज करेंगे कि ये लगातार नामांकन दायर करने से लेकर के इनके इलेक्शन के शपथ ग्रहण तक की ये चीज़ें बार बार हाईलाइट हो रही हैं। तो आप जानते हैं कि देश में केंद्र के सांसद और राज्य के विधायक मिलकर के राष्ट्रपति को अप्रत्यक्ष रूप से चुनते हैं और इन सब में इनडायरेक्ट वोटिंग करने के बाद एक तरह का प्रायोरिटी लेवल पर या प्रेफरेंशियल लेवल पर वोटिंग होती है, प्राथमिकता के आधार पर चुनाव किया जाता है। फर्स्ट रैंक के हिसाब से पहली बार काउंटिंग होती है और वही मैं कह रही हूँ कि फर्स्ट रैंक अगर आप देखें इन पूरे वोट में कि फर्स्ट रैंक पहली काउंट में किसको मिला, तो इतने फर्स्ट रैंक मिले द्रौपदी मुर्मू को, इतने फर्स्ट रैंक मिले यशवंत सिन्हा को। और क्योंकि इलेक्टोरल कोटा क्या होता है, टोटल वोट का 50% से ज़्यादा अगर किसी एक कैंडिडेट को मिला तो वो जीत जाएंगे। तो इस तरह से द्रौपदी मुर्मू को 50% से ज़्यादा वोट मिले और वो इस चुनाव को जीत गई। तो कुछ आंकड़े हैं जो आपकी थ्योरी को एक तरह का एग्जाम्पल प्रोवाइड करते हैं, इन आंकड़ों को ध्यान में रखें। और आर्टिकल 54 और आर्टिकल 55 जो कि राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया से संबंधित है, उसे आप देख लें। ठीक है, ये मैंने पहले भी बताया, चाहे तो आप पुराने current affairs में जा करके इसको थोड़ा सा रिवाइज कर सकते हैं। फाइन।
ठीक, तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शपथ ले ली है और जैसे कि मैंने कहा कुछ इनके इम्पोर्टेंट टेनेट्स, पहली आदिवासी महिला, सबसे कम उम्र की, ठीक है, और स्वतंत्र भारत में पैदा होने वाली पहली राष्ट्रपति हैं। उसके बारे में, उसके अलावा इनके बारे में कुछ बेसिक बैकग्राउंड की बातें आप ध्यान में रखें। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अंठावन में मयूरभंज ओडिशा में हुआ और इस वजह से आप जानते हैं कि कुछ आदिवासी इलाकों में, कुछ आदिवासी राज्यों में भले वो बीजेपी की सपोर्टिंग पार्टीज़ नहीं हैं, लेकिन क्रॉस वोटिंग करके कई दूसरी पार्टियों ने भी द्रौपदी मुर्मू को वोट डाले थे। ठीक है, ओडिशा, झारखंड, ऐसी कई जगहों पर आप इस चीज़ को देख पाए होंगे। तो 20 जून उन्नीस सौ अंठावन को मयूरभंज ओडिशा में इनकी पैदाइश हुई। इनकी राजनीतिक करियर की जो शुरुआत हुई वो एक पार्षद के रूप में हुई। ओडिशा में उन्नीस सौ सत्तानवे में वो सबसे पहले पार्षद बनी थी और उसके बाद उन्होंने कई और पद संभाले। वो ओडिशा में भाजपा की दो बार विधायक रही हैं। ठीक, नवीन पटनायक की जो ओडिशा की सरकार है उसमें वो मंत्री भी रही हैं और इनका सबसे इम्पोर्टेंट सेंट्रल लेवल का जो पोर्टफोलियो रहा सेंट्रल लेवल का, वो ये कि ये सन 2015 से 21 यानी राष्ट्रपति के पद में आने से जस्ट पहले तक झारखंड की राज्यपाल यानी कि गवर्नर रही हैं। तो पार्षद से राष्ट्रपति तक का सफ़र इन्होंने तय किया एक करीब करीब 25 साल के एक लंबे राजनीतिक करियर में। ठीक है, तो किन किन पदों पर ये आसीन रही, कहाँ को बिलोंग करती हैं और इनकी जो भी बैकग्राउंड स्टोरीज़ हैं इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। जब भी कोई नए राष्ट्र प्रमुख नियुक्त होते हैं तो उनके सारे जितने भी आपके टिप टू टो सारी जानकारियाँ होती है उसको आपको गैदर करना रहता है। कुछ मैंने यहाँ पे डालने की कोशिश की इलेक्शन से रिलेटेड, उनके पर्सनल बैकग्राउंड से, पॉलिटिकल बैकग्राउंड से रिलेटेड। क्लियर है? और आर्टिकल 54, 55 को जाकर एक बार और रिवाइज कर लेंगे। ठीक है, तो ये रही सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़। अब हम बढ़ते हैं आगे की एक दो न्यूज़ जो बची है उसमें। तो अगली न्यूज़ जो है वो है इंडिया के तिरंगे से संबंधित। हाल ही में जो फ्लैग कोड ऑफ इंडिया है, मैंने भारत का जो ध्वज है उससे संबंधित जो अधिनियम है जो सन 2002 में बना था, भारत ध्वज संहिता 2002, उसमें एक संशोधन किया गया है और अब दिन और रात यानी सुबह से लेकर शाम तक के तिरंगा फहराए जाने की अनुमति दे दी गई है। अनुमति दे दी गई मतलब इसके पहले अनुमति नहीं थी। ध्यान रहे कि पहले ये रूल था कि जो तिरंगा है वो केवल सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में फहराया जा सकता है, यानी केवल दिन के टाइम। रात के टाइम तिरंगा फहराए जाने के लिए मान्य थी, प्रोहिबिटेड था, मनाही थी। ठीक, लेकिन इस संशोधन के बाद अब रात में भी तिरंगा फहराए जाने की अनुमति दे दी गई है।
और ये किस संदर्भ में है, तो ये पहली लाइन से आपको समझ में आएगा। भैया आप जानते हैं कि आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और उसके तहत बहुत सारी पहल की जा रही है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत 13 से 15 अगस्त के बीच में हर घर तिरंगा अभियान चल रहा है। देश में हर घर पर झंडा फहराने का अभियान है। देशवासियों से आग्रह किया जा रहा है कि आप अपने घरों में 24 घंटे सातों दिन तिरंगा फहराएं, खासतौर पर 13 से 15 अगस्त के बीच में। तो हर घर तिरंगा अभियान जो कि 13 से 15 अगस्त के बीच में चलाया जा रहा है आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में, बस इसी चीज़ को क्रियान्वित करने के लिए संशोधन किया गया है। अगर आप 24 घंटे सातों दिन चलाएंगे, इसका मतलब आप रात में भी तिरंगा फहराएंगे, जो कि पहले अलाउड नहीं था। तो रात में भी तिरंगा फहराने की इजाज़त देने के लिए संशोधन करके ये नियम को बदला गया। ठीक है, याद रखिए तिरंगा से संबंधित बहुत सारे नियम हैं जो सन 2002 के फ्लैग कोड में आए थे। ठीक, यूजुअली पीएससी में मैंने जो इससे संबंधित क्वेश्चन देखे हैं, जिसको मैंने कई बार एफटीआर में डील भी किया है, वो ये कि कई बार ऐसा भी क्वेश्चन पूछता है फ्लैग कोड से कि भारत में किन किन महानुभावों की मृत्यु के टाइम पर तिरंगा झंडा झुकाया जाता है, पूरे देश में किन की मृत्यु पर झुकाया जाता है, सिर्फ राजधानियों में किसकी मृत्यु पर झुकाया जाता है, दिल्ली में किन की मृत्यु पर झुकाया जाता है। तो ये जो सारी चीज़ें आप सुनते हैं ना कि किन की किन की मृत्यु पर तिरंगे को झुकाया जाता है, ऐसा एक क्वेश्चन पीएससी में आया था, वो फ्लैग कोड से ही रिलेटेड है। आपकी जो भी रेफरेंस बुक है, जैसे कि आप अमित लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं पॉलिटी की, उसमें आप लास्ट में अपेंडिक्स में देखेंगे फ्लैग कोड दिया रहता है, तो एक बार जाके उसे दोबारा देख लें, क्योंकि इस न्यूज़ की वजह से फ्लैग कोड फिर से हाईलाइट हो जाता है। ठीक है, तो फ्लैग कोड में अभी तक के जो क्वेश्चन आया बस वो झंडे को कब कब झुकाया जा सकता है उसी से रिलेटेड आया है, लेकिन ये फ्लैग कोड दोबारा हाईलाइटेड है इस संशोधन की वजह से, तो एक बार फ्लैग कोड पर आप नज़र डाल लेंगे। ठीक है, और जो संशोधन हुआ है उसकी जो डिटेल है वो आपको इस पैराग्राफ में मिलेगी। इस 2002 के फ्लैग कोड में जो भाग 2 है, पार्ट 2, उसके पैराग्राफ 2.2 के खंड 11 को अब निम्ना अब निम्नानुसार पढ़ा जाएगा। नहीं, ये नई लाइन जोड़ी गई है, जहां झंडा खुले में प्रदर्शित किया जाता है या जनता के किसी सदस्य के घर पर प्रदर्शित किया जाता है, उसे दिन रात फहराया जाएगा। ये पूरी लाइन लिखी गई जिसमें से जो हाईलाइटेड पार्ट है उसको आपको ध्यान रखना है, दिन रात, सिर्फ दिन में नहीं रात में भी फहराया जाएगा। इससे पहले तिरंगे को सूर्योदय से सूर्यास्त तक ही फहराने की अनुमति थी, चाहे मौसम कोई भी क्यों ना हो।
ठीक है, तो देखिए द न्यूज़ इज अमृत महोत्सव के तहत 13 से 15 अगस्त के बीच में हर घर तिरंगा अभियान। द न्यूज़ इज कि इसके, इसे अब रात में भी फहराने की इजाज़त दी गई है और लोगों से आग्रह किया गया है कि हर घर तिरंगा अभियान के इस पूरे टेन्योर में आप दिन और रात 24 घंटे सातों दिन, सातों दिन मतलब सातों दिन मतलब 24 घंटे इस पर्टिकुलर डेज के बीच में आप तिरंगा झंडा फहराएं, आपको मना नहीं किया जाएगा। फ्लैग कोड में संशोधन किया गया है और स्टैटिक पार्ट में आप फ्लैग कोड जो 2002 का है उसे एक बार देख लेंगे। क्लियर है? ठीक है, तो भारत में तिरंगे झंडे से संबंधित बहुत सारे नियम कायदे कानून हैं, जैसे कि 2021 में ना आ, मशीन से बने और पॉलिस्टर से बने जो तिरंगे हैं उनको भी फहराने की इजाज़त दे दी गई थी, जबकि आपको पता होगा कि इससे पहले हाथ से बने जो तिरंगे झंडे उनको फहराने की इजाज़त थी। ठीक है, ऐसे कुछ कुछ चेंजेस इस फ्लैग कोड में होते रहते हैं। तो तिरंगे से संबंधित बहुत सारी चीज़ें हैं, एक नज़र आप 2002 के इस फ्लैग कोड पे ज़रूर डालें। ठीक है, dynamic part is this and static part is the code itself. ठीक है, so that is it with this news. Let's move on to the last news of today's session and that is related to family court. ठीक, तो लोकसभा का अभी जो सत्र चल रहा है उसमें फैमिली कोर्ट संशोधन विधेयक 2022 पारित किया गया है। और अगेन क्योंकि ये फैमिली कोर्ट लॉ से रिलेटेड एक इकाई है, इस पर्टिकुलर का, इस पर्टिकुलर, अ, जो कानून है उसको पास करने के लिए जो मेन इंसान, अ, फ्रंट पे आए वो है लॉ मिनिस्टर किरेन रिजिजू। ठीक है, तो न्यूज़ का है क्या है पहले इसको पढ़ लेते हैं। लोकसभा ने पारिवारिक न्यायालयों के संशोधन विधेयक 2022 को पारित किया। फैमिली कोर्ट संशोधन विधेयक 2022 लोकसभा में पास हो गया है। भारत के कानून मंत्री किरेन रिजिजू ने सोमवार 18 जुलाई को लोकसभा में परिवार न्यायालय संशोधन को पेश किया था, जिसके बाद ये पारित हुआ। इसका मुख्य उद्देश्य है हिमाचल प्रदेश और नागालैंड में बनाए गए परिवार न्यायालयों के गठन को कानूनी मान्यता प्रोवाइड करना। अब यहाँ तक इसकी डायनेमिक न्यूज़ कंप्लीट होती है, उसके बाद हम फैमिली कोर्ट्स पर आएंगे। पहले न्यूज़ क्या है समझिए। तो ऐसा है कि जो फैमिली कोर्ट की अवधारणा है न्यायपालिका के क्षेत्र में, उस फैमिली कोर्ट में हिमाचल प्रदेश और नागालैंड में जितने भी फैमिली कोर्ट्स हैं उनको मान्यता देने के लिए संशोधन किया गया। इन्हें संशोधन किस संदर्भ में था? हिमाचल प्रदेश और नागालैंड के फैमिली कोर्ट्स और उनके द्वारा दिए गए डिसीजन को मान्यता प्रोवाइड करने के लिए। इससे पहले तक के एक सवालिया निशान था कि हिमाचल प्रदेश और नागालैंड के फैमिली कोर्ट को मान्यता मिलेगी कि नहीं।
ऐसा क्यों भाई? ऐसा इसलिए कि देखिए, फैमिली कोर्ट की जो स्थापना हुई थी ना, वो सन उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी, 1984 में। और ये जो फैमिली कोर्ट है, ये जितने भी फैमिली से रिलेटेड मैटर्स हैं, जैसे कि शादी और दूसरे पारिवारिक मसले, उनके निपटारे के लिए बनाया गया था सन उन्नीस सौ चौ-, उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, संसद में बाकायदा एक अधिनियम पारित करके इस कोर्ट का अस्तित्व लाया गया था, जिसे कहा गया था परिवार न्यायालय कानून। ठीक, और इस अधिनियम के पास होने के बाद परिवार से संबंधित सभी मसलों के निपटारे के लिए करीब करीब हर राज्य ने इस, अ, अधिनियम को मंजूरी दी और हर राज्य में कुटुंब न्यायालय या फैमिली कोर्ट स्थापित किए गए, ताकि पारिवारिक मसलों का इन कोर्ट के जरिए ही शांतिपूर्ण और डिग्निटी, अ, डिग्निटी, डिग्निफाइड तरीके से निपटारा हो सके। ठीक है, लेकिन हिमाचल प्रदेश, नागालैंड में ये व्यवस्था लागू नहीं थी। ठीक है, यानी जब से उन्नीस सौ चौरासी से आया था, हिमाचल प्रदेश और नागालैंड में ये कोर्ट्स नहीं बने थे, ये बहुत बाद में बने। नागालैंड की बात करें, ठीक है, तो 2008 में यहाँ पे दो फैमिली कोर्ट स्थापित हुए थे। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो ये बहुत हाल ही में 2019 में यहाँ पे तीन फैमिली कोर्ट स्थापित हुए। यानी ये अधिनियम आया उन्नीस सौ चौरासी, उसके बाद देश के हर राज्य में ये कोर्ट्स आ गए, लेकिन हिमाचल प्रदेश में 2019 में आए तीन कोर्ट्स और नागालैंड में 2008 में आए दो कोर्ट्स, यानी काफ़ी बाद में। तो अब ऐसा हो गया क्योंकि इनिशियल वाले अधिनियम को इन लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया था और उसके बाद अभी यहाँ पे कोर्ट्स स्थापित हुए, तो अब वहाँ पे थोड़े से असमंजस के हालात बन गए हैं कि इन कोर्ट्स ने जितने भी डिसीजन दिए हैं वो मान्य होंगे कि नहीं, इस बात पर काफ़ी विवाद हो रहा था। तो फाइनली इन विवादों पर विराम लगाते हुए इस संसद के संशोधन विधेयक से कहा गया कि हिमाचल प्रदेश और नागालैंड में जो कोर्ट स्थापित हुए उनके जितने भी डिसीजन हैं वो सब वैलिड होंगे और इन कोर्ट्स को फाइनली मान्यता दे दी जाएगी। ठीक है, ये था आपका संशोधन मेनली हिमाचल प्रदेश और नागालैंड से संबंधित। और जैसे कि आपने स्टैटिक पार्ट में देखा ही कि उन्नीस सौ चौरासी में ये फैमिली कोर्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो आया था पारिवारिक मामलों के लिए, जैसे कि शादी, डिवोर्स या इसके अलावा इनहेरिटेंस, ठीक है, जो संपत्ति विवाद, ऐसा कोई भी विवाद जो परिवार से संबंधित है वो इसके जरिए होगा। 2022 के अप्रैल की स्थिति के हिसाब से अगर हम देखें तो भारत में जो कुटुंब अदालतें हैं, ठीक, जो कि उन्नीस सौ चौरासी के तहत बनी थी, ठीक, उनकी संख्या है सात सौ पंद्रह। There are seventeen, seven hundred and fifteen family courts in India in twenty six states of India. ठीक है, 2022 अप्रैल की स्थिति में। ठीक, हिमाचल प्रदेश नागालैंड में नहीं थी, बनने के बाद मान्यता पर सवालिया निशान थे, जिसकी वजह से ये संशोधन करके उनको मान्यता दी गई।
ठीक है, क्लियर। तो आई होप इसका डायनेमिक और स्टैटिक दोनों ही पार्ट आप समझ पाए होंगे। अगर ये कुछ भी आपका करंट में घुमा फिरा कर पूछता है तो ये सीधा सीधा आपका न्यायपालिका वाले कॉन्स्टिट्यूशन के सेक्शन से उठा करके पूछ सकता है कि फैमिली कोर्ट क्या है। कभी आपका मेंस में पूछ सकता है टू मार्क्स के लिए कि फैमिली कोर्ट क्या है, तो उसमें भी आप इस करंट में हुई घटना या करंट में हुए संशोधन का एक रेलेवेंस दे सकते हैं। ठीक, क्लियर, ठीक है। तो इतनी ही बातें थी जो मेरे ख्याल से आज आपको डील करनी थी, इतनी न्यूज़ थी जो डील करनी थी। ठीक, पिछले 15 से 28 जुलाई के बीच में ये महत्वपूर्ण पॉलिटी के सेक्शन के current affairs रहे। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई हूँ। बहुत ज़्यादा डिटेल ना करके मैंने पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें बताई हैं, फिर भी कहीं कोई डाउट हो तो आप ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीक इंपॉर्टेंट और कुछ खबरों के साथ। Thank you so much.